सुप्रभात बच्चों, आज के वीडियो क्लास में आपका स्वागत है। आज ये वीडियो है क्लास टू के लिए और क्लास टू में आज आप पढ़ेंगे व्याकरण। तो व्याकरण में का ये चैप्टर फाइव है, जिसमें शीर्षक है लिंग की पहचान। तो बच्चों, इस पाठ में आप जानेंगे कि लिंग की पहचान यानी लिंग क्या है, लिंग की पहचान कैसे होती है, लिंग के कितने प्रकार है यानी कितने भेद होते हैं आदि के बारे में आप इस चैप्टर में जानेंगे। तो बच्चों, इसमें दिया गया है कि रोहित और नेहा भाई बहन है। तो रोहित और नेहा के बारे में क्या बताया गया है कि ये दोनों क्या है, भाई बहन है। दोनों बाग में खेल रहे हैं। रोहित के दादा दादी पार्क में बैठे हैं। जैसे कि इस चित्र में भी दिया गया है कि ये रोहित के जो है दादा दादी हैं जो पार्क में बैठे हुए हैं। उसके माता पिता टहल रहे हैं। तो रोहित और नेहा के जो माता पिता हैं ये क्या कर रहे हैं, टहल रहे हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें जो है रंगीन शब्द, जिसमें है कि भाई बहन, दादा दादी, माता पिता। तो ये सभी रंगीन शब्द जो है इससे स्त्री और पुरुष जाति का बोध हो रहा है। तो आप इसमें देख रहे हैं कि भाई, दादा और पिता ऐसे शब्द हैं जिससे पुरुष जाति का पता चल रहा है, यानी पुरुष जाति के होने का बोध हो रहा है। तो इसमें है कि बहन, दादी और माता, तो ये तीनों शब्द जो है बहन, दादी और माता, तो इस शब्द से स्त्री जाति के होने का बोध हो रहा है। तो यानी इस शब्द से जो है स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है और भाई, दादा और पिता शब्द से पुरुष जाति के होने का पता चल रहा है। तो आपने देखा कि शब्दों के रूप से पता चल रहा है कि वे पुरुष जाति के हैं या स्त्री जाति के। तो बच्चों, जब आप इसका, इसको पढ़ते हैं कि भाई, दादा, पिता या बहन, दादी, माता, तो ये ऐसे शब्द हैं जिससे स्पष्ट पता चलता है कि ये जो है पुरुष जाति के हैं या स्त्री जाति के हैं। तो अर्थात शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री जाति या पुरुष जाति का होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। तो बच्चों, आपको ये जानना है कि शब्द के जिस रूप से यानी स्त्री जाति के, यानी शब्द का ऐसा रूप जिससे ये पता चले कि वह स्त्री जाति का है या पुरुष जाति का है, तो उसे हम क्या कहेंगे, लिंग कहेंगे। ऐसे शब्द को लिंग कहा जाता है। तो ऐसे शब्द जिससे यानी पुरुष जाति और स्त्री जाति दोनों का जब बोध होता है तो उसे लिंग कहते हैं। तो इसको जो है दो भागों में बांटा गया है, लिंग को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला है पुल्लिंग और इसके बाद है स्त्रीलिंग। तो लिंग के दो भेद हैं, जिसमें पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो लिंग को जो है दो भाग में बांट दिया गया है, जिसमें आप जानेंगे कि पुरुष जाति का बोध कराने वाला शब्द पुल्लिंग कहलाता है। तो ऐसे शब्द जिससे पता चलता है कि वह पुरुष जाति का है तो उसे क्या कहेंगे? पुल्लिंग कहेंगे। तो इसका उदाहरण कुछ दिया गया है जिसमें है कि बालक, गायक, बैल, शेर। तो ये ऐसे शब्द है जिससे पता चल रहा है, जैसे हम बालक बोलते हैं तो पता चल रहा है कि ये पुरुष जाति के हैं। उसी प्रकार गायक जब हम बोलते हैं तो पुरुष जाति का, बैल तो पुरुष जाति और शेर तो पुरुष जाति का होने का पता चल रहा है। तो ये ऐसे शब्द हैं जिससे पुरुष जाति के होने का पता चल रहा है, इसलिए ऐसे शब्द को क्या कहेंगे? पुल्लिंग कहेंगे। तो इसके बाद है कि जिस शब्द से यानी स्त्री जाति का बोध हो, यानी ऐसे शब्द जिससे जो स्त्री जाति का बोध हो उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं। तो स्त्रीलिंग में जैसे कि ये शब्द जो है पुल्लिंग में जो दिया गया है इसका हम स्त्रीलिंग रूप बनाएँगे। जैसे कि बालक पुल्लिंग है तो इसका स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो बालिका। इसी प्रकार गायक का स्त्रीलिंग रूप गायिका, बैल का स्त्रीलिंग रूप गाय और शेर का शेरनी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पुरुष जाति जो जितने भी हैं वो सभी किसमें आ गए हैं? पुल्लिंग में। तो इस शब्द से, इस शब्द से जो है बालिका, गायिका, गाय और शेरनी शब्द से स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है। इसलिए स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाएँगे? स्त्रीलिंग कहलाएँगे। तो ये सभी शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। तो लिंग के भेदों को समझने के लिए इन वाक्यों को पढ़िए। तो बच्चों इसमें जो कुछ वाक्य दिए गए हैं तो लिंग के जो भेद है उसे हम कैसे समझेंगे कि पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, तो इस वाक्य के माध्यम से भी आप समझ पाएँगे। तो इसमें दिया गया है कि मैं संजीव गुप्ता हूँ, यह निशा गुप्ता है। इसमें दिया गया है कि मैं संजीव गुप्ता हूँ, यह निशा गुप्ता है, मैं इसका पति हूँ, यह मेरी पत्नी है। इसके बाद का वाक्य है यह नंदू है, वह निकिता है, नंदू मेरा बेटा है, निकिता मेरी बेटी है। तो इस वाक्य में आप देख रहे हैं कि संजीव गुप्ता हूँ, तो इस संजीव गुप्ता से पता चल रहा है कि संजीव जो है क्या है, पुरुष जाति का बोध हो रहा है। जबकि उसके बाद है कि यह निशा गुप्ता है, तो निशा गुप्ता शब्द से स्त्री जा, स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है। इसी प्रकार दूसरा शब्द यहाँ पे जो है कि मैं इसका पति हूँ, पति यानी पुरुष जाति का बोध करवा रहा है और यह मेरी पत्नी है, तो पत्नी शब्द जो है स्त्री यानी निशा के लिए आया है, तो ये पत्नी शब्द जो है स्त्रीलिंग है। तो इसी प्रकार यहाँ पे दिया गया है कि यह नंदू है, ये जो है कौन है? नंदू है, वह निकिता है, यानी ये नंदू है और यह निकिता है। नंदू मेरा बेटा है, तो नंदू जो है मेरा बेटा है, बेटा शब्द से यानी पुरुष जाति का बोध हो रहा है और निकिता मेरी बेटी है, तो नंदू के लिए जो बेटा शब्द का प्रयोग किया गया जो पुरुष जाति के लिए है और निकिता के लिए बेटी शब्द का प्रयोग किया गया है, जिससे पता चल रहा है कि ये निकिता जो है स्त्री जाति की है, यानी बेटी शब्द से भी पता चल रहा है कि बेटी शब्द जो है स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है।
तो इसी प्रकार और भी यानी उदाहरण के माध्यम से यहाँ दिया गया, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं कि यह मुर्गा है, वह मुर्गी है। तो मुर्गा और मुर्गी शब्द से जो पता चल रहा है कि मुर्गा जो है पुरुष जाति का है और मुर्गी शब्द से पता चल रहा है कि स्त्री जाति का है। मुर्गा बांग देता है, मुर्गी अंडे देती है। इसी प्रकार मोर के बारे में दिया गया कि यह मोर है, वह मोरनी है। मोर नाचा, मोरनी उसे देखने लगी। तो इन वाक्यों में जैसे कि यहाँ पे और भी आपने उदाहरण देखा है जिसमें कि पति, बेटा, मुर्गा और मोर, ये सभी शब्द ऐसे हैं जो पुल्लिंग शब्द हैं, यानी पुरुष जाति का बोध करवा रहे हैं, इसलिए ये पुल्लिंग शब्द है। और पत्नी, बेटी, मुर्गी और मोरनी ऐसे शब्द हैं जिससे स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है, इसलिए ये क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। तो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों के कुछ उदाहरण इस प्रकार भी दिए गए हैं, जिसमें और भी उदाहरण है, जैसे कि पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाना, कि कुछ शब्द ऐसे यानी उसका पुल्लिंग से स्त्रीलिंग क्या होगा। तो जैसे कि यहाँ पे दिया गया है चाचा का चाची, मामा मामी, नाना नानी, मौसा मौसी, बकरा बकरी, घोड़ा घोड़ी, बच्चा बच्ची, हिरन हिरनी, ऊंट ऊँटनी, हाथी हथीनी। तो इसी प्रकार और भी शब्द है, जैसे कि बाघ का बाघिन, माली का माली, नौकर नौकरानी, सेठ सेठानी, नायक नायिका। इसी प्रकार और भी शब्द है यहाँ पे जिसका सबका जो है पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाया गया है, जिसमें चूहा का चूहिया है, पुरुष का महिला है, राजा रानी इत्यादि ऐसे शब्द दिए गए हैं। तो बच्चों इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाना, इसी प्रकार जो है स्त्रीलिंग से पुल्लिंग भी बनाया जाता है। जैसे कि पूछा जाएगा कि सेठानी जो है इसका पुल्लिंग रूप क्या होगा, तो इसका पुल्लिंग रूप क्या होगा, सेठ होगा। तो ये जो है पुल्लिंग से हम स्त्रीलिंग भी बना सकते हैं और स्त्रीलिंग से पुल्लिंग भी बना सकते हैं। तो बच्चों इस पाठ में आपको ये याद रखना है कि जब जिस शब्द से पुरुष जाति और स्त्री जाति का बोध हो उसे हम लिंग कहेंगे। तो लिंग को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें पुल्लिंग और स्त्रीलिंग है। तो पुल्लिंग में आपने देखा कि जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है उसे हम पुल्लिंग कहते हैं और जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं। तो बस इस पाठ में इतना ही, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।